मित्रों, जय सिया राम। हिन्दू जीवन ज्ञान चैनल में आज कुछ ऐसी बात करेंगे जिस पे लोग खुलकर चर्चा नहीं करते, या यूँ कह लीजिए कि हमारे भारतीय परंपरा में खुलकर चर्चा करने की ऐसी व्यवस्था नहीं रही है, लेकिन कहीं ना कहीं इन चीज़ों पे चर्चा तो होनी चाहिए। मित्रों, आज बात कर रहे हैं औरतों के मासिक धर्म के बारे में। आपको हमको पता है कि हर घर में हमारी माँ बहनों को मासिक धर्म होता है महीने में, लेकिन यदि कोई अनुष्ठान चल रहा है घर में, यदि कोई पूजा पाठ चल रहा है या कोई भी व्रत उन्होंने नाधा हुआ है, मंगल का व्रत करती हैं या सोमवारी करती हैं या गुरु व्रत करती हैं, ऐसे में किसी बृहस्पति को, किसी मंगल को, किसी सोमवारी को अगर वो पीरियड में हो तो उन्हें क्या करना चाहिए। घर में अखंड अखंड रामायण का अनुष्ठान किया गया है, ऐसे में पीरियड आ जाए तो क्या करें। हम दैनिक पूजा करते हैं, दैनिक पूजा के क्रम में यदि हमें पीरियड आ गया तो हम क्या करें कि हमारा पूजा जो है खंडित ना हो, निरंतर चलता रहे। मित्रों, दकियानुसी बातों को छोड़ दीजिए, ये सब बहुत ही पुरानी बात है कि Periods आ गए तो आपको किचन में नहीं जाना है, इधर नहीं जाना है, उधर नहीं जाना। लेकिन हाँ, इसके साथ-साथ कुछ चीज़ों को बहुत स्पष्ट करना चाहता हूँ। मित्रों, रसोई में ना जाना, किसी चीज़ को न छूना, अचार को न छूना, ये सब इन चीज़ों का द्योतक नहीं है कि आपको गुलामी के जंजीरों में बांधा जा रहा है। यह इन चीज़ों का द्योतक है कि गंदगी में जब शरीर शुद्ध ना हो तो इन चीज़ों को नहीं छूते हैं, क्योंकि वहाँ अन्नपूर्णा का वास होता है। तो रसोई घर में जाइए, लेकिन कोशिश कीजिए कि उन दिनों में आपको खाना ना बनाना पड़े, क्योंकि अगर आपके बनाए हुए खानों को, खाने को कोई यदि आप ब्राह्मण को देते हैं, किसी साधु संत को देते हैं, तो यह उचित नहीं होगा। मित्रों, यहाँ पे मैं आपको एक बात और बताना चाहता हूँ कि एक बार राजा जनक, जो कि जानकी जी के पिता थे, उन्हें भी नर्क जाना पड़ा था एक घंटे के लिए। क्यों? क्योंकि एक बार वह भोजन कर रहे थे और सामने से रजस्वला स्त्री गुजर गई थी, उसका पाप उन्हें यह लगा था कि एक घंटे के लिए नरक जाना पड़ा था। हालांकि राजा जनक के नरक जाने से नरक में पड़े कितने जीवों को मुक्ति मिल गई थी। खैर, तो आइए अब बात करते हैं कि हम क्या करें। मित्रों देखिए, अमूमन महिलाओं को उनके डेट्स पता होते हैं कि कब से संभावना है पीरियड के आने की, तो उसके एक दो दिन पहले पूजा पाठ बंद कर देना चाहिए और चावल को धोकर किसी सफ़ेद कपड़े में बांध कर उसे पूजा के स्थल पर रख देना चाहिए पीरियड के आने से पहले। और पीरियड के बाद जब आप ऋतु स्नान करते हैं और वापस जब पूजा शुरू करते हैं तो आपका कोई भी पूजा खंडित नहीं माना जाएगा। यदि आप कोई भी व्रत करते हैं, अगर व्रत के बीच में आप पीरियड से हैं तो आप कुछ ना करिए, सिर्फ चावल को कपड़े में बांधकर पूजा के स्थल पे ना रखिए, कहीं भी ऐसे ऐसी जगह रख दीजिए जहां उसे जीव जंतु ना खाएं। बाद में उस चावल को विसर्जित कर दीजिए और पुनः अपने व्रत को अगले बार से कंटिन्यू रखिए, तो आपका व्रत खंडित नहीं माना जाएगा। यदि घर में अनुष्ठान चल रहा है और अचानक ऐसा हो जाता है, उस सम, उस समय भी आप चावल को दूध में भिगोकर किसी बर्तन में रख दीजिए और अनुष्ठान समाप्त होने के बाद उस चावल को किसी जीव जंतु के आगे डाल दीजिए, तो आपका अनुष्ठान भी खंडित नहीं होगा। तो आशा करता हूँ मित्रों की माताएं और बहनें जो भी इस जानकारी को देख रही हैं उन्हें यह अच्छा लगेगा और उनका पूजा भी खंडित नहीं होगा और प्रभु से एकजुटता भी बनी रहेगी। जय सिया राम।